हेलो व्यूअर्स, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं शनि के शश योग के बारे में। 2023 में कौन सी वे चार भाग्यशाली राशियां हैं जिनके ऊपर शनि का शश योग लग रहा है। पंच महापुरुष राज योगों में से एक होता है शश योग। जिस व्यक्ति के कुंडली में शश योग होता है वह राजा तुल्य होता है, महापराक्रमी होता है, बुद्धि उसकी बहुत ही तेज होती है, वह संघर्षशील प्राणी होता है और समाज में एक ऊंचे ओहदे पर जाता है और समाज में वह नाम कमाता है। तो इसी तरह की कुछ घटना 17 जनवरी 2023 को लगने जा रही है। ये 17 जनवरी 2023 को शनि मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं, तो कुछ राशियों के लिए ये शश योग का निर्माण कर रहे हैं। शश योग वास्तव में जब भी शनि किसी लग्न के केंद्र में जाते हैं, स्वराशि के होते हैं या ऊंच के होते हैं, उस समय उस लग्न वाले के लिए या उस राशि वाले के लिए शश योग का निर्माण हो जाता है। दुनिया में जितने भी व्यक्ति हैं, वे अगर कोई अधिकारी हैं या कोई मंत्री हैं या किसी ऊंचे पद पर हैं, तो कहीं ना कहीं इसके पीछे शनि का हाथ जरूर होता है। जिस व्यक्ति की कुंडली में शनि कमजोर अवस्था में हो, क्षीण अवस्था में हो, वैसे व्यक्ति कभी ऊंचे पद पर जा ही नहीं सकते, क्योंकि वैसे लोग उतने परिश्रम करने वाले होते ही नहीं हैं, संघर्षशील प्राणी होते ही नहीं हैं। तो जो व्यक्ति संघर्ष नहीं करेगा, मेहनत नहीं करेगा, वो संभावना ही नहीं है कि किसी ऊंचे पद या प्रतिष्ठा पर आसीन हो जाए। तो शनि का शश योग लगने का ये मतलब नहीं है कि शनि आपके भाग्य को लाकर आपकी हथेली पर रख देंगे और आप एक राजा तुल्य सुख भोगने लगिएगा। शश योग में शनि व्यक्ति से कर्म कराते हैं, मेहनत कराते हैं और इतना कर्म कराते हैं व्यक्ति किसी न किसी अच्छे पद पर पहुंच ही जाता है। हाँ, शश योग में थोड़ी बहुत देर अवश्य होती है। अब रहा सवाल कि हम शश योग को अपने लग्न के हिसाब से देखें या चंद्र कुंडली के हिसाब से देखें, तो यदि आपका चंद्र कुंडली में बहुत मजबूत है तो आप राशि के हिसाब से भी देख सकते हैं, अन्यथा लग्न के हिसाब से अगर देखेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। अब हम चर्चा करते हैं कि कौन सी वे चार भाग्यशाली राशियां हैं 2023 में जिनके ऊपर शश योग प्रारंभ होने जा रहा है। और इतना मानकर चलिए कि जिस दिन ये शश योग का प्रारंभ हो जाएगा आपके ऊपर, आप बहुत ही एक मेहनती किस्म का आदमी हो जाइएगा और परिश्रम कीजिएगा।
और जैसा वो जिस भाव में रहेंगे, केंद्र के जिस भाव में भी वो रहेंगे, उसके हिसाब से वो फल देंगे, लेकिन फल आपकी हथेली में लाकर नहीं देंगे, बल्कि आपसे ही वो कर्म कराएंगे, आपसे ही वो मेहनत कराएंगे और तब जाकर कहीं वो आपको सफलता की राह दिखाएंगे। अब आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए चलिए हम मुद्दे पर आते हैं। वे कौन-कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनके ऊपर शश योग लगने जा रहा है। तो सबसे पहले चौथे नंबर को हम देखते हैं। चौथे नंबर पर कुंभ राशि है। कुंभ राशि पर लग्न में बैठकर ही शनि शश योग का निर्माण कर रहे हैं, वे स्वराशि के हो जा रहे हैं। इसी वजह से कुंभ राशि वाले लोग शश योग के प्रभाव में आ रहे हैं और वो पूरे करीब करीब दो ढाई साल के लिए। तीसरे नंबर की जो राशि है वह वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि पर भी चौथे स्थान पर यानी चतुर्थ भाव में इनके शनि जा रहे हैं, जो स्वराशि के होकर जा रहे हैं, तो इन पर भी शश योग का निर्माण हो रहा है। हाँ, दूसरे नंबर पर अगर कोई राशि है तो वह है सिंह राशि। सिंह राशि पर सप्तम भाव पर शनि जा रहे हैं, स्वराशि कर होकर जा रहे हैं। यही कारण है कि 17 जनवरी 2023 से इनके ऊपर भी शश योग का प्रारंभ हो जा रहा है। और पहले नंबर पर जो राशि है वह है वृष राशि। वृष राशि पर शनि दसम भाव पर जा रहे हैं, केंद्र में जा रहे हैं, स्वराशि कर होकर जा रहे हैं और अपने कारक भाव में जा रहे हैं। इसीलिए इस वृष राशि पर जो शश योग का प्रभाव है बहुत ही बड़ा प्रभाव होने जा रहा है। तो यह भी 17 जनवरी 2023 से इनका प्रारंभ हो रहा है शश योग और जाकर मार्च 2025 में यह खत्म होगा। अब शश योग का प्रभाव अलग-अलग राशि वालों पर किस तरह से पड़ेगा, आइए अब हम इसकी चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले आइए हम देखते हैं कुंभ लग्न या राशि वालों के लिए कि शश योग का प्रभाव कैसा रहेगा। तो कुंभ लग्न या राशि पर ये स्वयं 17 जनवरी को जा रहे हैं शनि, यानी लग्न पर ही इनका जो भी प्रभाव होगा होने वाला रहेगा, यानी इनका पूरा प्रभाव लग्न पर ही होगा। लग्न से हम क्या देखते हैं? लग्न से व्यक्ति का व्यक्तित्व देखा जाता है, समाज में उसकी प्रतिष्ठा देखी जाती है, उसका मन देखा जाता है, मस्तिष्क देखा जाता है, नाम और शोहरत देखा जाता है। तो निश्चित है कि शनि व्यक्ति को नाम, शोहरत, पद, प्रतिष्ठा सब कुछ दिलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसके लिए उस व्यक्ति को कड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि प्रतिष्ठा स्वयं चलकर उसके कदमों में आ गिरेगी। उसके लिए उसे अपने समाज में, अपने गांव में, अपने मोहल्ले में उस तरह का कुछ ऐसा एक्टिविटीज करना पड़ेगा जिसके वजह से उसका नाम आगे की तरफ तरक्की की ओर जाएगा, उसके व्यक्तित्व में निखार आएगा।
तो मैं कुंभ लग्न या राशि वाले व्यक्तियों को यही कहना चाहूँगा कि वे इस समय का पूरा फायदा उठाएं और वे चाहे जिस फील्ड में भी हों, जितना कर्म हो सकता है, जितना मेहनत हो सकता है, वे अपने तरफ से बाकी नहीं रखें। खूब मेहनत करें, खूब कर्म करें। अगर आप पढ़ाई ही कर रहे हैं तो इतना पढ़ाई करें, इतना मेहनत करें कि आपको निराशा तो हाथ नहीं लगेगी। आप जितना मेहनत कीजिएगा उसके हिसाब से अच्छा रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। अब आइए हम चलिए देखते हैं कि जिनका लग्न वृश्चिक है या राशि वृश्चिक है उनमें शश योग किस तरह का फल निर्माण करेगा। तो शश योग, हालांकि वृश्चिक जो राशि या लग्न होते हैं उनके मालिक मंगल होते हैं, तो मंगल से शनि की तो वैसे कोई मित्रता नहीं रहती है, लेकिन वे वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में जा रहे हैं। चतुर्थ भाव भूमि का होता है, भवन का होता है, वाहन का होता है, मकान का होता है। तो शनि मकान के कारक ग्रह हैं या भूमि, भूमि के अंदर के जो भी मिनरल्स हैं उसके कारक ग्रह हैं। तो शनि आपको इससे रिलेटेड सुख प्रदान करेंगे ही किसी भी तरह से। तो निश्चित ही आपको घर या मकान से संबंधित आपको ये सुख प्रदान करने वाले हैं। यदि आप बहुत दिनों से सोच रहे होंगे कि कोई घर बनाना है, मकान बनाना है, तो निश्चित आपकी घर और मकान बनेगी, लेकिन इसके लिए थोड़ी बहुत आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी। यदि आप किसी खदान से या मिनरल से संबंधित व्यवसाय से जुड़े हैं तो इतना जान लीजिए कि ये सवा दो साल जो रहेगा वो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है, क्योंकि शनि का पूरा पूरा कमांड धरती के अंदर पाए जाने वाले जितने भी तत्व हैं उन पर रहता है। हाँ, वृश्चिक लग्न राशि वालों के लिए घर का अच्छा सुख मिलने वाला है और मिलेगा। घर में खुशहाली का वातावरण रहेगा। अगर ये कहीं दूर देश में रहते हैं, कहीं दूसरे जगह रहते हैं, तो इन्हें घर आने का भी मौका मिलेगा और इन्हें परिवार का सुख भी प्रदान होगा। अब आइए हम देखते हैं जिनका लग्न सिंह है या राशि सिंह है उनके लिए क्या फल मिलने वाला है। तो सिंह राशि वालों पर ये सप्तम भाव में शनि जा रहे हैं, स्वराशि का होकर जा रहे हैं। अतः जिन व्यक्तियों की शादी वगैरह नहीं हुई है, वे शादी के उम्र के हैं, तो निश्चित ही इस अवस्था में उनकी शादी हो जाएगी। अगर इनके प्रोफेशन में कोई पार्टनरशिप में है तो आप दोनों में निश्चित है कि क्लैरिटी आएगी। अगर आपके स्पाउस को कोई बीमारी वगैरह होगी तो थोड़ी सी आपको इसमें परिश्रम तो करनी पड़ेगी, भाग दौड़ करने पड़ेगी, लेकिन उस बीमारी से आप मुक्त करा सकते हैं अपने स्पाउस को। अगर आपका कोई व्यवसाय होगा तो व्यवसाय को आप ऊंचाई पर ले जा सकते हैं। यानी सिंह लग्न या राशि वालों को भी ये शनि का जो शश योग है बहुत ही उत्तम फल देने वाला है। और सबसे अगर कहीं उत्तम फल देगा तो वह जिनकी राशि वृष है या जिनका लग्न वृष है उनको फायदा पहुंचने वाला है, क्योंकि शनि उनके दसम भाव में जा रहे हैं और दसम भाव शनि का कारक भाव होता है। ये कर्म को बहुत ज़्यादा शनि महत्व देते हैं। शनि न्यायप्रिय ग्रह हैं, बिना कर्म का ये कुछ भी नहीं देना चाहते हैं। तो जिनका भी लग्न वृष है या राशि वृष है उन लोगों को शनि अब कर्म कराएंगे, यानी कर्म करने का अब आपको एक सुनहरा मौका मिल रहा है। आप इससे चूकिएगा मत। जितना आप कर्म कीजिएगा, अपने व्यवसाय के लिए कर्म कीजिएगा, अपनी नौकरी प्राप्ति के लिए कर्म कीजिएगा, उतना आप हो सके तो कीजिएगा, क्योंकि शनि आपको निराश नहीं होने देंगे और निश्चित ही एक बहुत ही अच्छा फल आपको प्रदान करेंगे। यदि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह का आप तैयारी करते हैं तो इतना मान लीजिए कि अब वह समय आ गया है कि हम खूब मेहनत करेंगे और उच्च कोटि की सफलता भी हम पाएंगे। तो वृष लग्न या राशि वालों के लिए प्रोफेशन की दृष्टि से देखा जाए, व्यवसाय की दृष्टि से देखा जाए, नौकरी वगैरह की दृष्टि से देखा जाए तो यह शश योग उनके लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। अतः मित्रों आज के लिए इतना ही। यदि मेरा कंटेंट पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक करना मत भूलिएगा। नमस्कार।